काजल हिंदुस्तानी की और सिफ भारत माता कीजे नरेंद्र मोधी जी ने राजीव गांधी को ब्रस्टाचारी नंबर वन कहा तो राहूल गांधी पूरी कॉंग्रेस पार्टी और इनकी दलाल वीडिया जो है तिल मिला गई लेकिन सवा सो करोर देश्वासियों के मेंडेट से चुने प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी जी को आप लोगों ने हर रोज इतनी गालिया बकी है प्रधान मंतरी बनने के बाद अगर मैं कहने जाओ न तो एक दिन भी कम पड़ेगा लेकिन आपकी मेमरी रिकॉल कराते हुए मैं कहूंगी कि आप लोगों ने और आपकी जो मा है सोनिया गांधी उसनों ने मोधी जी को कहा मौत का सौधागर राहूल गांधी ने का जवानों के खून की दलाली करते हैं मोस्चुपिड पीम कहा नीच आदमी कहा चायवाला कहा चौकिदार चोरे का बहुत अनाप शनाप उन पे मिम्स बनाए विदेशों में जाके राहूल गांधी उनके लिए इता अंशंट बोलके आते हैं उनको हि आप सवाल Gesetzal करते रहे में राहूल गांधी को बतादी कि नहरु का इत्यास में पहले ठेर अपने पती को करोड़ पती बना दिया उस वाड़न कहती है तो मैं प्रियंका वाडरा को पूछना चाहती हूँ कि क्या मोदी जी ने किसी महिला का चीररन किया है एक्चुली तो प्रियंका वाडरा को बता दो कि राहूल गांदी ने सुकन्या देवी के साथ किया क्या था ना वो देश के सामने आप जरा लाओ ना और मोदी जी ने तो फिर भी भ्रस्टाचारी नंबर वन का आए आपके पिता ने पोपाल गैस कांड के आरोपी एंडरसन क बगाया बूफोर्स घोटाला करा देश को करजे में डुबोया शाबानु के साथ अन्याय किया मुस्लिम अपीजमेंट किया हिंदू के साथ में अन्याय किया सिखों की हत्या करी और आप मोदी जी को तुगलक कहते हो एक्चुली तो राजीव गांदी जो है वो तो प्रद आपको जो यह करमा वाली बात है यह सूट नहीं करती है क्योंकि जब एक वोट से अपने अटल जी की सरकार गिराई ती और आपका पूरा सदन आपका कॉंग्रेस पार्टी पूरी हसी उड़ा रही थी तब अटल जी ने कहा था कि एक दिन यह देश हसेगा आपका कर्मा आ आम ने आया 2014 में यह देश आप पर हसा और अभी 2019 में भी यह देश आप पर हसेगा और वैसे ही सोनिया गांदी की मन्द बुद्धी बेटे को पपू कहकर तो यह देश वैसे भी हसता है तो मैं राहूल गांदी जी को कहूंगी कि आप लोगो का टाइम ओवर गेम ओवर और आपका डाइनेस्ट रूल भी ओवर क्योंकि यह जो देश है ना आपकी परसनल प्रॉपर्टी नहीं है यह गलत फैम यह अब निकाल देना क्योंकि यह देश बदल चुका है भारत माता की जै वंदे मातरम